कांच का बना होता है। खास बात यह कि दोनों सरफेसेस पैरेलल नहीं होती हैं, पूरा का पूरा कांच का बना होता है, लेकिन खास बात यह है कि दोनों सरफेसेस पैरेलल नहीं होती। फ्रंट व्यू देखें तो ऐसा दिखता है सामने से, लेकिन अगर आप पूरा देखना चाहेंगे तो कुछ ऐसी शेप होती है। ठीक, ये बात अलग है कि हम पूरा नहीं दिखाते कभी भी, सिर्फ सामने से देखते हैं फ्रंट व्यू। ठीक, कोई दिक्कत। अब यहाँ पे एक और चीज आती है, that is called angle of prism. ध्यान देना भाई, एक ही चीज के तीन नाम, एंगल ऑफ Prism बोले, एपेक्स एंगल बोले, रिफ्रैक्टिंग एंगल बोले। रिफ्रैक्टिंग एंगल, अपवर्तन कोण, है ना। एक ही चीज के तीन नाम है यहाँ पे, angle of prism, apex angle, refracting angle. ठीक, और तीनों नाम की खास बात यह कि लोग ये सोचते हैं कि ऊपर वाला जो एंगल होता है वह एंगल ऑफ Prism होता है, ऐसा नहीं है। जिस फेस पर लाइट एंटर करे और जिस फेस से निकले या फिर टीआईआर हो जाए, दोनों पॉसिबिलिटी है भैया, डेंसर टू रेयरर जा रहा तो निकल भी सकता है और टीआईआर भी हो सकता है। उन दोनों फेसेस के बीच का एंगल कहलाता है एंगल ऑफ Prism. कोई दिक्कत? कहने का मतलब अगर कोई ऐसा Prism दे दे, ध्यान दीजिएगा प्लीज, ध्यान दें, तो भैया इस लाइट को तो नहीं पता ये Prism भाई सब कटे हुए हैं, ये ऐसा Prism है बस इतना। ठीक, तो आपको बता दें इस फेस से लाइट गई, ऐसे गई और ऐसे निकली, तो मेरे हिसाब से अगर ये एंगल मान लो किसी ने दे दिया 70 और ये दे दिया 50, तो एंगल ऑफ Prism फिर आपको ऐसे लाइन बढ़ाने के बाद ये वाला एंगल ऑफ Prism होगा 60। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत तो नहीं? कहने का मतलब जिस फेस पर लाइट एंटर कर रही है और जिससे निकल रही है उन दोनों फेसेस के बीच का एंगल होगा एंगल ऑफ Prism. कहने का मतलब समझिएगा कि अगर किसी ने लाइट ऐसे डाल दी और लाइट ऐसे गई और ऐसे निकल गई, तो फिर ये वाला एंगल नहीं होगा, ये वाला एंगल ऑफ Prism होगा। कोई दिक्कत? जरूरी क्या कि Prism हमेशा ट्रायंगुलर फॉर्म में मिले? किसी ने कहा हेक्सागोनल Prism है मेरे पास, भाई कांच के तो बना हुआ मटेरियल है, और लाइट ऐसे गई, फिर ऐसे गई और फिर ऐसे चली गई, तो डेफिनेटली इस केस में एंगल ऑफ Prism हेक्सागोनल है तो ये एंगल 60 ही आएगा, तो ये होगा। ठीक, तो अभी तक हम क्या सोचते थे कि एंगल ऑफ Prism ये ऊपर वाला एंगल जो होता है बोर्ड के मास्टरों के हिसाब से वो एंगल ऑफ Prism होता है, लेकिन जिस फेस पर लाइट जाए, अब ध्यान से सुनिएगा, ये लाइट ऐसे गई, ऐसे गई और ऐसे टीआईआर हो गया, तो जिस समय से ऐसे जा रही है तो एंगल ऑफ Prism है, लेकिन इस लाइट के लिए अगर ये लाइट ऐसे गई और ऐसे करके ऐसे निकल आई तो फिर एंगल ऑफ Prism ये वाला हो जाएगा इसके लिए। समझ गए? कोई दिक्कत तो नहीं? तो जिस फेस पर लाइट गिर रही है और जिससे निकल रही है या टीआईआर हो रहा है, उन दोनों फेसेस के बीच का एंगल कहलाता है एंगल ऑफ Prism. कोई दिक्कत है यहाँ पे? तो नोट करते जाइए साथ साथ में।
क्या ये लिखवा दूं कि एंगल ऑफ Prism? अच्छा, एंगल ऑफ Prism के तीन नाम होते हैं, कोई एंगल ऑफ Prism बोलता है, कोई एपेक्स एंगल बोलता है और कोई इसको रिफ्रैक्टिंग एंगल बोलता है। Prism कोण, शीर्ष कोण, अपवर्तन कोण, तीनों ही नाम एक ही चीज के हैं। एंगल ऑफ Prism मतलब कि Prism कोण, एपेक्स एंगल मतलब कि शीर्ष कोण, रिफ्रैक्टिंग एंगल मतलब कि अपवर्तन कोण, ये एक ही चीज के तीन नाम हैं। तो किस किस के बीच में होता है ये? जिस पे लाइट गिर रही है और जिस पे निकल रही है या फिर टीआईआर हो रहा है, उन दोनों फेसेस के बीच के एंगल को हम कहते हैं एंगल ऑफ Prism. क्या मैं आगे चल सकता हूं? फिर एक होता है बड़ी घटिया चीज है, principle of reversibility of light. कहते हैं कि लाइट जिस पाथ से जाती है उसी पाथ से लौटती भी है, और क्यों ना लौटे, लाइट हमेशा उस पाथ पे चलती है जिसमें टाइम टेकन मिनिमम हो। तो जाने के पाथ और आने का पाथ तो सेम ही होगा क्योंकि उस, उसी पाथ पे टाइम टेकन मिनिमम होगा। तो principle of reversibility of light, प्रकाश का उत्क्रमणता का सिद्धांत, उत्क्रमणता बोलता है रिवर्सिबिलिटी। कहने का मतलब समझना, कुछ भी नहीं है, ध्यान दें। अगर ये प्लेन में रह रहा है, प्लीज ध्यान दें, कोई कह रहा है ये एंगल आई और ये आर, तो दूसरा बोला कि सर इधर से लाइट डालते तो, तो मैंने कहा ये आई और ये, तो कुछ भी नहीं, एंगल आई बराबर एंगल आर, और बाद में बोलते तो क्या बोलते हैं, एंगल आर बराबर एंगल आई, कोई दिक्कत। किसी ने कहा कि लाइट ऐसे डाली थीटा वन पे और गई थीटा टू पे, सॉरी क्षमा चाहेंगे, ऐसे है ना, म्यू वन मीडियम में एंगल है थीटा वन और म्यू टू एंगल में मीडियम में एंगल है थीटा टू, कोई दिक्कत यहाँ पे? तो कह रहे हैं कि लाइट को अगर ऐसे डालते तो कहाँ जाती है? तो मैंने कहा यार ये एंगल म्यू टू मीडियम तो एंगल थीटा टू, तो म्यू वन मीडियम होता तो एंगल थीटा वन ही होती। मैं कहने का मतलब है कि कल तक लिख रहे थे mu one sine theta one बराबर क्या, mu two sine theta two, आज क्या लिखोगे जब रिवर्स में डालोगे तो क्या लिखोगे, mu two sine theta two बराबर, कहने का मतलब समझना, मैंने कई बार किया था कि ये एंगल थीटा सी तो ये नब्बे, और अगर ये नब्बे तो ये थीटा सी। याद आया कुछ? कल भी किया था ऐसे, याद आया? जिसमें कि क्लास के सबसे छोटे बच्चे को रोक दिया जाए तो फिर बाकी कोई पार नहीं कर पाएगा। याद आ गया ऐसा सवाल? ठीक है, नोट करो फटाफट, हेडिंग डालो Prism थ्योरी, जिसमें थ्योरी का एक भी शब्द नहीं होगा। Prism theory, यार मान लो ये Prism ना, मान के लो है इसे, ठीक। एक लाइट मैंने यहाँ से इंसिडेंट की। अब यहाँ पे ये समझना कि वो रूल नहीं लगेगा कि एयर से चल के एयर में आई तो एंगल सेम होगा, क्योंकि वो केवल तब होता था जब बाउंड्रीज पैरेलल हो। कोई दिक्कत? क्योंकि जहाँ से आप एंगल यहाँ नाप रहे हो तो इसका नॉर्मल तो दूसरा हो गया और इस, वा, इस वाले का नॉर्मल दूसरा हो गया, तो डेफिनेटली एंगल सेम कैसे रह सकता है, ठीक। जहाँ से डाला हुआ angle of emergence, sorry incidence, और यहाँ से निकल रहा हुआ एंगल ऑफ इमरजेंस। अगर Prism नहीं होता तो ये लाइट सीधे जाती। अब ये लाइट फाइनली इधर से निकली तो इसका मतलब है कि ये जो एंगल है ये डेविएशन, ठीक, कोई दिक्कत। ये एंगल आर बोल सकते हैं नॉर्मल के साथ, ये आर डैश बोल सकते हैं। ये पूरा आई है तो ये भी आई था, तो ये हो जाएगा आई माइनस आर और ये हो जाएगा ई माइनस आर, कोई दिक्कत। इन दोनों को मैं अगर आगे बढ़ाता हूँ, इस पॉइंट को मैं एम बोल देता हूँ, ये पॉइंट ए एम और ये एन, ये ई बोल देता हूँ, ठीक, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत तो नहीं। अब कुछ यहाँ पे एक ज्योमेट्री है जिसको मैं देखना पड़ेगा। अंदर वाले दोनों एंगल का सम एक्सटीरियर एंगल के बाद बराबर, कोई दिक्कत, पता है ना। तो अंदर वाले दोनों एंगल का सम एक्सटीरियर एंगल बराबर, तो इस हिसाब से देखा जाए तो डेल्टा की वैल्यू आएगी, सीधे लिख दूं I plus E minus R plus R dash. Two R नहीं है बेटा, ये आर है तो ये आर डैश अलग है, ये एंगल सेम हो ही नहीं सकता, कभी हो सकता लेकिन अभी तो सेम नहीं है, ठीक, कोई दिक्कत। अच्छा एक चीज देखो यहाँ पे, ये नब्बे डिग्री है, दिख रहा है, ये भी नब्बे डिग्री है, ठीक। ये ए ले लेते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, थोड़ा सा मुझे अच्छा लगता है, ए एम ई एन अमीन। ये क्वाड्रिलेटरल एक दिख रहा है, दिख रहा है क्वाड्रिलेटरल, दिखा क्या? तो अगर मैं इस क्वाड्रिलेटरल को देखूं जिसका नाम है आमीन या आमैन बोल दो, तो यार इसमें दो एंगल तो नब्बे के हैं, दिखा। तो क्या मुझे बता सकते हो कि ई और ए का सम कितना होगा? ई और ए का सम होगा एक सौ अस्सी, दिखाई दे रहा है? अच्छा भाई ट्रायंगल देख लो, मैन वाला, एम ई एन मैन वाला दिखा, मैन वाले ट्रायंगल देखो तो आर, आर डैश और ई का सम कितना है? R plus R dash plus E का जो सम है, पक्का, यहाँ थोड़ा सा जगह बचाते हुए वन एट्टी। अगर मैं इन दोनों कंपेयर करूं तो क्या लिख सकता हूं? ई से ई गया तो एंगल ए बराबर तो आपको ये याद रखना है। क्यों याद रखना बताता हूँ। वो आई आपको देगा, आप स्नेल लॉ लगाओगे तो आर आ जाएगा, कोई दिक्कत। लेकिन आप ई तभी निकाल पाओगे जब आपको आर डैश पता होगा, तभी यहाँ स्नेल लॉ लगेगा। तो ई आर डैश कैसे निकालोगे? ए में से आर को घटा के। कोई दिक्कत है यहाँ पे? कोई दिक्कत तो नहीं? आर प्लस आर डैश का सम किसके बराबर होगा? ए के बराबर। कोई दिक्कत है यहाँ पे? ठीक। थोड़ा सा मैं और थोड़ा सा अच्छा लिख देता हूँ, मतलब कि मैं ऐसे लिख देता हूँ R plus R dash, angle angle तो छोड़ो, बाहर मारो गोली, बराबर ए। तो अब शायद मैं डेल्टा का फार्मूला लिख सकता हूँ, I plus E minus A. कोई दिक्कत? कोई दिक्कत तो नहीं? कुछ चीज़ देखने वाली है। <clears throat> लाइट को यहाँ से मैंने थर्टी पे डाला और इधर से सपोज डेट फोर्टी फाइव पे निकली, तो जब बताओ जब मैं फोर्टी फाइव पे डालूंगा तो कितने पे निकलेगी? कहने का मतलब आई और ई की वैल्यू अगर मैं इंटरचेंज करूं तो डेविएशन चेंज नहीं होगा, हाँ है ना? कहने का मतलब लाइट को इधर से थर्टी पे डालूं तो फोर्टी फाइव पे निकली, और एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर फोर्टी फाइव कर दूं तो लाइट कितने पे निकलेगी? थर्टी पे। इसका मतलब है सेम डेविएशन के लिए दो एंगल ऑफ इंसिडेंस संभव है, एक थर्टी और इधर से डाला तो फोर्टी फाइव। तो इसका साफ मतलब है कि सेम डेविएशन के लिए दो एंगल ऑफ इंसिडेंस संभव हैं। आई और ई की वैल्यू इंटरचेंज करने पे एंगल ऑफ डेविएशन चेंज नहीं होता। तो फिर लोगों ने इसका ग्राफ बनाया, ग्राफ कुछ ऐसा था डेविएशन का। पहले एक चीज क्लैरिफाई कर दूं कि ये जो ग्राफ है ये पैराबोला नहीं है, कोई पूछे ठीक, कुछ बाकायदा डिफरेंशिएशन करके आता है। तो अच्छा बताओ कि किसी भी डेविएशन के लिए हम देख रहे हैं कि यहाँ पे दो एंगल ऑफ इंसिडेंस संभव, एक तो आई और एक ई। एक बात पक्की है कि कोई चीज गिर के जब उठती है तो कहीं ना कहीं मिनिमम पहुंचती है। तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि डेल्टा मिनिमम कब होगा? वैसे तो बोर्ड का सवाल है। जब आई और ई क्या हो जाए, कहने का मतलब पैंतालीस पे डालो और पैंतालीस पे निकाल लो, या इधर से पैंतालीस डालो इधर से पैंतालीस निकालो, तो उस केस में डेल्टा क्या होगा? मिनिमम। बाकी किसी भी डेविएशन के लिए कितना एंगल ऑफ इंसिडेंस संभव है? दो। कोई दिक्कत? तो भाई किसी ने कहा for minimum deviation, for minimum deviation, please बातें ना करें। तो मिनिमम डेविएशन की शर्त यह है कि आई और ई क्या होनी चाहिए? ध्यान दें भाई, आई और ई क्या होनी चाहिए? इक्वल। मतलब कि मैं मिनिमम डेविएशन की वैल्यू ऐसे लिख दूं, डेल्टा मिन बराबर two I minus A, two I minus A. कोई दिक्कत? क्योंकि आई और ई तो इक्वल हो गए, कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ पे। या फिर आई को आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हैं, आई बराबर delta mean plus A by two, एक ही बात है, कहीं कोई दिक्कत इतने में? सही है। अच्छा ये बताओ, जब ये और ये एंगल इक्वल होंगे एयर वाले, तो अंदर लेंस वाले भी इक्वल होंगे, या सॉरी Prism वाले भी इक्वल होंगे? कि स्नेल लगा रहा हो वन साइन आई बराबर म्यू साइन आर, और यहाँ पे लिख रहे हो वन साइन ई बराबर म्यू साइन आर डैश, और आप कह रहे हो आई और ई बराबर, तो इसका मतलब आर और आर डैश भी। अगर ऐसा हुआ तो भैया मिनिमम डेविएशन केस में आई और ई बराबर होंगे, साथ में मैं कहूंगा आर और आर डैश भी, और बराबर हुए तो कितने के होंगे? ए बाई टू के बराबर। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत तो नहीं? कोई दिक्कत तो नहीं?
आज वो भाई साहब कहाँ रह गए, क्या नाम है उनका? हाँ सुभाष, हाँ हाँ घर पे गए? किसके घर पे हैं? सही पता है? हैं? ऐसा तो नहीं उधर यूपी साइड में कुछ हो उनका और कल वैलेंटाइन डे मनाने गए हों? हैं? ये तो बहाना है, फंक्शन तो शाम को होगा, दिन में दूसरा फंक्शन बनना होगा, समझ नहीं पाए हो तुम। अब हम तो खैर क्या पूछेंगे, तब तक तो फंक्शन बन जाएगा ना। मजा तो तब है जब फंक्शन मन ना हो, उसमें बीच में टांग अड़ाओ जाके। <laughs> समझ गए सिचुएशन, समझ रहे हो ना कि भाई अब तो या तो पैसे दे ना तो मैं ना जाऊं, यहीं बैठूंगा, यहीं पार्टी के पैसे दे। हाँ? नहीं, कमीने दोस्त तो ऐसे होते हैं, बाकी शरीफों की तो दोस्ती फालतू की होती है। ध्यान दो भाई, आर और आर डैश बराबर होंगे ए बाई टू के, ठीक। अब अगर ऐसा हुआ, प्लीज बातें नहीं, तो डेफिनेटली ठीक है। अगर मैं स्नेल लॉ लगाऊं यहाँ पे, प्लीज ध्यान दें, स्नेल लॉ लगाऊं यहाँ पे वन साइन, अगर वन है तब तो ठीक है, लेकिन म्यू एस किसी ने बोल दिया सराउंडिंग का और लेंस का, इसका Prism का बोल दिया म्यू, तो क्या स्नेल लॉ लगेगा? म्यू एस साइन आई बराबर म्यू साइन आर, तो म्यू अपॉन म्यू एस, मतलब आप इसको म्यू रिलेटिव भी बोल सकते हो, कितना आ जाएगा साइन आई बाई, यार ये बोर्ड में आने वाला सबसे ज्यादा Derivation है मेरे टाइम से लेके आज तक, ब्रह्मांड में कोई भी बोर्ड हो ये जरूर आता है। आई की वैल्यू डाल दो, delta M plus A by two divided by sine A by two. ये मेरे टाइम पे भी Derivation आता था और आज भी तब से लेके आज तक हर साल आता है, फिक्स है, एक लेंस मेकर फार्मूला और एक ही है, ठीक। और उधर सेमीकंडक्टर में देखो तो पीएनपी या एनपीएन, बस इसी में चेंज करते रहते हैं, ठीक। कोई दिक्कत तो नहीं। अब ध्यान दें भाई, ऑब्वियस है कि इतने बड़े साइन को सॉल्व करने में दिक्कत होती, तो लोगों ने कहा फॉर थिन Prism, कौन सा पतले Prism के लिए। अब सबको पता है कि अगर थिन Prism है तो साइन थीटा अगर बहुत छोटा है तो थीटा लिख सकते हैं, ठीक। तो फिर उन्होंने कहा इसको म्यू रिलेटिव को मैंने लिख दिया, साइन थीटा को थीटा डायरेक्ट लिख दूं भाई, तो हो जाएगा डेल्टा एम, एम का मतलब मिनिमम है भैया, plus A by two divided by A by two, two से टू कटा, टू से टू कट जाएगा, तो आपको बता दें यहाँ से डेल्टा एम का फार्मूला आएगा mu relative minus one into A. याद रहे म्यू रिलेटिव का यूज तभी करना जब बाहर एयर ना हो के कोई और मीडियम हो।
एस का मतलब क्या है यहाँ पे? अगर सराउंडिंग में भी एयर है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, सी-, सीधे mu minus one into A कर देना, कोई दिक्कत। अब एक साहब मेरे पास आए और बोले सर हम हमने कहीं एक स्टेटमेंट पढ़ा है कि जब मिनिमम डेविएशन होता है तो लाइट रे Prism के बेस के पैरेलल चलती है, ये तुमने देखा भी होगा लिखा हुआ, ठीक। तो सुनो, इस स्टेटमेंट को मैं यहीं गलत कर दूंगा। ये मैक्सिमम टीचरों के नोट्स में लिखा हुआ, in case of in case of minimum deviation, ठीक, inside prism light ray move parallel to base of prism, ठीक, बिल्कुल सही बोले आप। मैंने क्या पढ़ाया याद रहे, मैंने बोला एंगल आई और एंगल ई क्या होते हैं, सेम। कहना मतलब जो ये थीटा होगा वो ये थीटा होगा, जो ये आर है वही आर ये भी होगा, कोई दिक्कत। तुमने क्या निकाला, ये इसके पैरेलल है, तो सुनो भाई मेरा Prism ये रहा, चला पैरेलल तेरी ऐसी की तैसी चला। ऐसा केवल तब संभव है जब बेस एंगल्स आर इक्वल। कहने मतलब ये 45 है, ये भी 45 है, तो बेस एंगल अगर इक्वल है तो पैरेलल चलेगी, ठीक। तो लोग पूरा स्टेटमेंट नहीं जानते, आधी नॉलेज है। हाँ इक्विलेटरल है तब भी चल जाएगी, 60 60, बेस एंगल आर सेम होने चाहिए, ठीक। अब ध्यान देना जरा, एक मेरे पास राइट एंगल ट्रायंगल Prism है, ध्यान देना, right angle triangle isosceles prism, ठीक, ध्यान दें। अगर मैं 90 इधर ले रहा हूं, ध्यान दें, राजू की शीट में हमने बाकायदा सवाल बना रखा है, ये 45 ये 45, तब लाइट रे मिनिमम डेविएशन की स्थिति में बेस के पैरेलल चलेगी, सही है। लेकिन अगर इसी Prism को मैं ऐसे रख दूं, ये लो सत्यानाश तुम्हारा, अरे चलेगी, घंटा नहीं चल सकती, क्योंकि नॉर्मली बेस के पैरेलल आ रहा है तो ये, ये एंगल तो ऊपर ही आएगा ना, हाँ या ना? क्या बेस के पैरेलल है? कहां से होगी? एक एंगल 45 है और एक एंगल, क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो सिर्फ ये बोलना सरासर गलत है कि in case of minimum deviation light ray should move inside prism parallel to base of prism if base angles are equal. कोई दिक्कत नहीं तो तुरंत गलत कर दूंगा, तीन तीन एग्जाम्पल तुम्हारे सामने ठोक रखे हैं। यहां पे नॉर्मल देखो तो नॉर्मली बेस के पैरेलल आ गया, सही है। तो भैया आधी नॉलेज हमेशा खतरनाक होती है। तो क्या लिखूं स्टेटमेंट, तुम खुद लिख लोगे या मैं लिखूं? इन केस ऑफ, जल्दी बोलो क्या लिखूं? इन केस ऑफ क्या, minimum deviation Inside prism, inside prism light ray move parallel to base of prism if, बोलो, base angle of prism are, prism are equal. कौन है ये इंसान बेटा? रोहित इंडोलिया। थोड़ा सा चेंज करूंगा फिर हिंडोलिया हो जाओगे, है ना, फिर हिलते रहना, ठीक, एंड वाइस वर्सा, ठीक। वो मेरी लैंग्वेज जो है उन्हीं को समझ में आती है, इनके पास एक पर्टिकुलर प्रॉपर आईक्यू होता है, मूर्खों के लिए नहीं बना मैं। चलिए सवाल की बात करते हैं, आगे चलें। पहला सवाल, वेट, किसका वेट? कुड़ी का वेट तो 47 होता है, लक 28 कुड़ी का 47 वेट कुड़ी का, ऐसा ना ना, हमारे यहाँ तो 50-50 ग्राम के भी हैं, केजी में नहीं पहुंचे बेचारे। क्या निकालना आपको यहाँ पे निकालना है, बुला रहा भाई रोहित तुम्हें, तो आर बता दो, आर डैश बता दो, ई बता दो, क्या बता दो, ई, और डेल्टा बता दो। ठीक भाई, इतनी चीजें आपको बतानी है पहले सवाल में। सवाल नंबर 2, आओ बेटा फटाफट सवाल करें। ये वही लोग हैं जो बाद में रोते हैं, सर लेट हो रहा है, सर जल्दी छोड़ दो। अच्छा, लाइट अगर पाथ रिट्रेस करनी है तो जिस पाथ पे जाए उसी पाथ पे लौटे, तो कितने डिग्री पे? 90 पे, सही है ना। और ये फेस है सिल्वर्ड, सिल्वर्ड का मतलब ये फेस काम करेगा एज अ प्लेन मिरर, तो एंगल आई बताना है आपको। क्या बताना है? एंगल आई। क्या सवाल भी लिखाऊं क्या? सवाल में दिखता रहा है लाइट रे जिस पाथ से जाए उसी पाथ से लौटे, पूरा लिखाऊं क्या? Find the value of I for which light ray should retraces its path. कोई दिक्कत? लिख लोगे ना, लिख भी लेना किसी को चाहिए तो। आइए फिर आईटीआई में आया ये सवाल, मतलब आईआईटी में आया। साले कभी कभी तो ये बिल्कुल बोर्ड से भी नीचे उतर जाते हैं।
इक्विलेटरल Prism है, इक्विलेटरल का मतलब है सारे एंगल हैं साठ साठ। तो कह रहे हैं कि भैया मिनिमम डेविएशन के लिए आई कितना होना चाहिए। सवाल यहीं लिख देता हूँ, find I for minimum deviation लिखूं या डेल्टा लिख दूं? डेविएशन। उम्मीद है आपने नोट कर लिया होगा। फिर अगला सवाल, तीन के बाद चार, दे दपा दप चेपते जाओ बेटा। ग्राफ दे दिया, क्या दे दिया? ग्राफ दे दिया। ओहो, ये तीस दिया, ये भी तीस दिया, हाँ ये भी तीस दिया, ये साठ दिया। तो पूछ रहे हैं फाइंड ए, ए का मतलब Prism एंगल, ठीक। जाइए आप कहाँ जाएंगे, ये नजर लो। ये रेजो की शीट का सवाल डी फोर। लाइट भैया ऐसे डाली बिल्कुल नॉर्मली। पूछ रहे हैं find delta net. Delta net का मतलब टोटल एंगल ऑफ डेविएशन। कोई दिक्कत? क्या आपको सवाल समझ में आ रहा है? डेल्टा नेट का मतलब होता है भैया टोटल एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक। ये नजर लौट के फिर आएगी। पांच के बाद सवाल नंबर छह, और इस बार यूज किया एक पतला है Prism, पतला Prism, लाइट सीधे, याद रहे थिन Prism के लिए। और सामने लाइट के निकलते ही सामने लगा दिया प्लेन मिरर। क्या लगा दिया? प्लेन मिरर, प्लेन नहीं प्लेन मिरर। और इसमें पूछा find total deviation of light ray. जाइए आप कहाँ जाएंगे, ये नजर लौट के फिर आएगी। हाँ? रोहित रुक जाओ रे, एंगल ऑफ Prism तो बताने दो, इसका कितना था ये तीस। भाई देखो रोने की नहीं हो रही है।
मेरे हिसाब से काफ़ी सवाल करा दिए। छः के बाद और करूं, अरे कर ले यार। फिर सात, सवाल तो वही है लेकिन सोच थोड़ी चेंज हो गई। वायलिन वाले क्या बदतमीज होते हैं, उन्हें लगता है मैथ पूछ लो बच्चे से वही सबसे भारी चीज़ है। कह रहे ये एंगल टू ए है, कितना है? टू ए, और ये ए है, और इस वाली सरफेस को उन्होंने क्या किया, सिल्वर कर दिया। अब सिल्वर करने का सीधा मतलब है कितने पे, नाइन्टी पे जाएगी तो लौटेगी, सही है। तो कह रहे हैं म्यू बता दो। तेरी अखियां कमाल ओ तू चीज यारा कमाल। कौन है? सांवरिया रे ओ सांवरिया ले गया दिल। रोहित। चलो भाई एक और सवाल, सवाल पे सवाल। म्यू बताना है, ऑब्वियसली मिनिमम डेविएशन है यहाँ पे। ओहो हो हो हो, तो लिखेंगे कौन? भूत, भूतौरा आके लिखेगा। इसके बाद फिर यहाँ कुछ थ्योरी थोड़ी सी, case of maximum deviation. Minimum deviation तो आपने पढ़ लिया, अब क्या पढ़ोगे बेटा? मैक्सिमम डेविएशन। हाँ यार ये 45 है तो ये 30 आएगा, पता चला कैसे? सही है ना? क्या आपको लगता है कि आपको स्नेल लॉ लगाना चाहिए? एक तरफ मुझे दिख रहा है वन बाई रूट टू और एक बार रूट टू और दिख रहा है, वैसे तो हाँ, तो वन साइन आई फोर्टी फाइव बराबर म्यू दिखा साइन आर. अब ये रूट टू नीचे आएगा तो वन बाई टू हो जाएगा, तो आर की वैल्यू तीस। तो मेरे हिसाब से तो मैं कभी पेन नहीं चलाता, इसीलिए थोड़ा सा चालाकी करता हूँ। ये तीस तो ये साठ, पता चला साठ कैसे करूँ, ये पैंतालीस और ये पैंतालीस तो रूट और one by root two root two cut जाएगा, ये नब्बे। पता चला कैसे नब्बे? कोई ये मत बोलना कि सर प्लीज इसको भी लिख के देखो, रूट टू इंटू साइन पैंतालीस फिर रूट टू से रूट टू काटो और ठीक है ना।
तो भैया ये तीस, ये पैंतालीस, ये ई की वैल्यू और डेल्टा पता ही मुझे I plus E minus A साठ, कोई दिक्कत? सामने देखें भैया, अरे नोट बाद में कर लेना, इतना टाइम ना मेरे पास नोट करने के लिए अलग से। यार ये बताओ, ये नाइन्टी, ये नाइन्टी, तो ये थर्टी, तो ये भी थर्टी, क्योंकि ये सिक्सटी तो ये थर्टी, ये थर्टी तो आई निकालना है। सामने देखें भाई, वन साइन आई बराबर root two into sine thirty की value one by two, I की वैल्यू फोर्टी फाइव, कोई दिक्कत? सामने देखें भाई दो मिनट के लिए और। यार ये सिक्सटी है तो ये दोनों मिनिमम डेविएशन है तो थर्टी थर्टी, हाँ है ना, और ये थर्टी है तो वन बाई टू मतलब ये सिक्सटी होगा। पता चला कैसे? तो मैं नहीं चलता लेकिन मुझे चलता है। म्यू तो पहले रखेंगे रूट थ्री इंटू फिर साइन आर रखोगे, हाँ है ना। खैर मैं पूरा करके दिखा देता हूँ आपको। वन साइन आई बराबर mu into sine thirty one by two, दिखा सिक्सटी, हाँ वो सब मोह माया और कुछ नहीं है, कोई दिक्कत? आगे बढ़ जाऊं, सामने देखो रे गधे नालायक, यार इसकी तो बहुत आसान है। डेल्टा बराबर I plus E minus A, I पता है, ई पता है, डेल्टा है तीस, आई कितना है तीस, साठ और ए चाहिए तो तीस से तीस कटा, ए की वैल्यू साठ, कोई दिक्कत? सामने देखें भाई, पतला Prism है, पतले Prism के लिए डेविएशन आता वो आता mu minus one into A, four mu की value three by two minus one into A करेंगे दो आ जाएगा, कोई दिक्कत? पता चला कैसे? थ्री बाई टू में से एक घटाओगे आधा, इंटू फोर करोगे दो, कोई दिक्कत? तो यार इस Prism ने इसको कितना मोड़ा, दो। सामने देखिएगा भाई, लोगों को लगता है बहुत टफ सवाल है, दो। अब दो पे मुड़िए तो लाइट टकराई भी कितने पे, दो पे, और इससे डेविएशन आएगा दो नहीं आता गधों, वन एट्टी माइनस आई, तो ये हो गया वन सेवेंटी सिक्स। कैसा है? क्लॉकवाइज, और ये भी कैसा है? क्लॉकवाइज। तो टोटल डेविएशन हुआ वन सेवेंटी एट क्लॉकवाइज, कोई दिक्कत? रेजो की शीट में भी एलन में भी है, दोनों में कॉमन सवाल है ये, कोई दिक्कत? सही है, काफी आसान है, उसमें क्या है, कोई दिक्कत तो नहीं? आगे बढ़ जाऊं, गौर फरमा भाई, सामने देखो पांच मिनट, ये साठ तो ये तीस तीस दिखा, ये तीस, अरे साला म्यू, और बाहर का एंगल भी दे रखा था उसने, बाहर का लिखने भूल गए, बाहर का एंगल अच्छा एक मिनट, यहाँ डेल्टा मिन दिया है भैया, ध्यान देना, बाहर का एंगल नहीं दिया, लेकिन इस सवाल में डेल्टा मिनिमम दिया तीस, कितना दिया? तो डेल्टा मिनिमम से आप बाहर का एंगल निकाल सकते हैं शायद। कैसे निकालेंगे, फार्मूला बताइए मुझे। डेल्टा मिन बराबर टू आई माइनस ए ना, तो यहाँ पे मैं इसको मिटा देता हूँ फिलहाल तो, तो डेल्टा मिन बराबर थर्टी बराबर टू आई माइनस ए, तो आई निकलेगा फोर्टी फाइव, और एक बार आई आ गया तो, तो वन साइन फोर्टी फाइव सीधे लगा दूं, बराबर म्यू साइन थर्टी, सीधे दिख रहा हो कितना आंसर है, रूट टू। प्लीज सामने देखें एक और, यार सवाल तो वही, अच्छा ये ए, ये नाइन्टी, ये नाइन्टी माइनस ए, तो ये भी ए, कोई दिक्कत? अब ऐसे सवालों में क्या होता है कि साइन टू ए का फार्मूला लगाना पड़ता, तो one sine two A, please ध्यान दें, बराबर म्यू साइन आर, आर की वैल्यू ए के बराबर है। फिर साइन टू ए ना, तो इसका फार्मूला आप two sine A cos A, तो म्यू की वैल्यू आ जाएगी two cos A, sine A से साइन ए कट जाएगा और म्यू की वैल्यू आ जाएगी टू कॉस ए। कोई दिक्कत? सही है, ध्यान दें। कौन सा? हाँ, इस सवाल की खास बात यह है कि जैसे लाइट, ये तो नॉर्मली गई यहां से यहां तक, अब इस फेस पे, सॉरी थोड़ा सा और ऊपर बना देते ताकि सामने वाले फेस पे तो पड़े। जैसे लाइट इस फेस पे जाएगी, प्लीज ध्यान दीजिएगा, ठीक, और आप यहाँ पे स्नेल लॉ लगाओगे तो स्नेल लॉ लगाते ही जो एंगल है वो वन से बड़ा आ जाएगा, टी आई आर होगा, ठीक, कोई दिक्कत? वन से बड़ा कैसे आएगा? ये नाइन्टी तो ये थर्टी तो ये वाला सिक्सटी, दिखा? कोई दिक्कत? ये नाइन्टी ये थर्टी तो ये वाला सिक्सटी, ठीक। अगर मैं स्नेल लॉ लगाता भी हूं यहाँ पे तो three by two sine sixty बराबर वन साइन ई, ये ग्रेटर देन वन है क्योंकि ये three root three upon four, three root three upon four one से बड़ा आएगा, तो इसका साफ मतलब है कि इस पॉइंट पे क्या हो रहा होगा, टी आई आर, ठीक। अब टी आई आर जब होता है तो ये साठ है तो ये एंगल भी कितना, ये साठ है तो ये लाइट, ये साठ, ये भी साठ, तो लाइट यहाँ से सीधे जाएगी, कोई डेविएशन नहीं आएगा, और यहाँ पे डेविएशन होगा साठ का, क्योंकि ये साठ ये साठ टोटल एक सौ अस्सी, तो यहाँ डेविएशन होगा साठ का। सौजन्य से रेजो की शीट, सवाल number D four, section D में डी फोर रटा हुआ है, ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं, समझ गए बात को। ये लाइट सीधे गई यहाँ से, और यहाँ पे मैंने जब स्नेल लॉ लगाया तो मैंने कल मतलब बोल बताया था टी आर में कि अगर स्नेल लॉ लगाते समय कभी भी साइन की वैल्यू वन से बड़ी आ जाए, इसका मतलब रिफ्रैक्शन नहीं होगा, फिर टी आई आर होगा। तो ये लाइट टी आई आर की, टी आई आर की तो जितना एंगल पाई होगी उतने एंगल पर रिफ्लेक्ट होगी, तो ये साठ तो ये नब्बे आएगा, क्योंकि ये साठ तो ये तीस, ये तीस तो ये साठ तो ये नब्बे, नब्बे आएगा तो सीधे निकल जाएगा, इसका मतलब डेविएशन सिर्फ यही आएगा साठ का, ठीक है, साठ का, क्योंकि टोटल एंगल होता है एक सौ अस्सी, तो ये साठ ये साठ तो बचा वो भी साठ, कोई दिक्कत।